यह जो रेसिपी है यह है खटी चट पटी अमबाड़े की चटनी यह जल्दी तयार होने वाली रेसिपी है 15 से 20 मिनिट में रेडी हो जाती तो चल यह रेसिपी शुरूर करते हैं यह है अमबाड़े की भाजी 6 बंचस मेडियम साइस के और अब देखो मैं यह भाजी तोड़के रेडी रख ली और अब इसको मैं दो पानी से अच्छा वाश कर लेंगी वाश कर लेने के बाद देखो भाजी हमारी रेडी है और यह दस हरे मिट्चियां है मैं इसको छोटी पीसेस करके रेडी रख ली और अब इसमें मैं वाश करींगी अमबाड़ी की भाजी आड़ कर दूँगी और अब इसको मैं 5-7 मिनिट तक लो फ्लेम में पका लूँगी और अब देखिए यह रेडी है और अब यह भाजी में मैं 1 पीस्पून नम्मक आड़ कर लूँगी और अब इसके बाद यह हैंड ब्लेंडर से मैश करके सॉफ्ट पेस्ट बना दूँगी और यह देखिए भाजी हमारी सॉफ्ट हो गई और अब इसमें मैं हाफ पिंच हल्डी पॉडर डालके मिक्स करके रख दूँगी और अब यह बगार के लिए अलग से जीरा और यह ब रिफाइंड ओयल जो कि मैं दो स्पूनी दालूंगी डो टेबल स्पून ओयल और देखिए यह बगार का कलर चेंज हो रहा और अब यह बगार हमारा रेडी है तो मैं इसमें ही डाइरेक्ट जो भाजी है मैश करी हुई इसमें आड कर दूँगी यह चट्नी को मैं दो तीन मिने तक लो फ्लेम में भुन लूँगी और यह देखिए अमबाडी की चट्नी हमारी रेडी है मैं इसको सर्फ करने के लिए यह छोटे बाउल में निकाल लूँगी तो आप लोग देख सकते हैं बिना ज़्यादा तेल इस्तेमाल करे मैं यह अतनी आसानी से अमबाडी की चट्नी रेशिपी बना दी तो आप लोग इसे ट्राई कर सकते बिना ज्यादा तेल इस्तिमाल करें वीडियो हल्पल रही तो लाइक शेर और सब्सक्राइब